तो आज जैसे कि आप देख रहे हूंगे राइस कुकर तो लास्ट वीडियो में मैंने केक का डाला था व्लॉग और आज है रेसिपी तो आज मैं फिर से चॉक्लेट केक बनाने वाली हूँ तो बने धेगा व्लॉग में और ये था बटर दू अंडा हमने यूज करना है साथ में कुको पाउडर और यह भी कुको पाउडर है दो अलग-अलग ब्लाहिम के पाउडर थे मेरे पास और ये बेकिंच पाउडर और वनीला असेंस तो और ये है चॉक्लेट एसंस तो ये और हरसी इसका डेकुरेशन के लिए और ये बेकिंग सोडा, मिल्क पाउडर, कोई जुरी निये मिल्क पाउडर आप स्किप भी कर सकते हो और ये विप्ट क्रीम है, इसे हम विप्ट क्रीम बनाएंगे, वो पाउडर फॉर्म में और ये रहा मेंदा, तो ये सारा समान अमने क बोड़ लेंगे, एक बॉल में दो अंडे को रख लेंगे, अपकर अंडा यूज नहीं करना है, तो आप स्किप कर सकते हो इसके बदले फ्रेश, वन कब दही वी यूज कर सकते हो अंडा के बदले, और ये चीनी मैंने पीसा नहीं है, ये पूरा ही साबू चीनी है, और ये बन जाता है, और ओवन में तो मैं हमेसा बनाती हूँ, जब से राइस कुकर आया हुआ है, लास्ट की केक बहुत टेस्टी बनी थी, फिर मैंने जोचा आज में भी राइस कुकर में ही बनाती हूँ, तो ये बटर और एक चीनी के निस्रम को अच्छे से घोल लेना है, इतना दो कप से थोड़ा सा कम मैदा का यूज किया है, और ये रहा कोको पाउडर, तो चार से पाथ चम्मच में इसमें कोको पाउडर डालूगी, आप अपने टेस्ट के अकोडिंग डाल सकते हूँ, पर ज्यादा डालने से कड़वा होता है, अगर आपके पास कॉफी पाउडर यूज करने का जोद्मेदा है, तो ये मैंदा का पॉंटिटी ज्यादा था तो ये मैने ड'ायस जहसा चम्मच डाल तीक है बेकिंग पाउडर, अब हम इसमें थोड़ा सा एकदम चुटकी भर मैं भलाल डालों सामान से मिल्क पाउडर ज़ोदा है, यह तो चम्मच मिष्म डाल रही हूं आप चाहे तो मिल्कॉर्ण को स्किप कर सकते हैं और ये अब हम हलकी हातों से इसको घोलेंगे और ये एकी तरह से घोलना है इसको अलग-अलग डाइरेक्शन में नहीं घोलना है राउंड राउंड करके और जितना बैटर को चाहिए उसे साफ से हम दूद का य इतना बैटर का हो थिकनेस ज्यादा पत्ला भी ना हो अब हम जिस बरतर में केक बनाएंगे इसको घ्रीस कर लेंगे बटर से तेल से ऐसे तो ये चिपकता नहीं है नौन स्टिक का है लास्ट मेंने बनाया था तो कुछ यूज नहीं करा था ये नहीं चिपका था बट मैंने हम बनागें लिए टाल दिया है अब इसमें हम बैटर डाल देंगे यदे श्याकर थीकनेस होना चाहिए कि एक बहुती भुःफिय बनता जयादा पत्ला बैटर होने से केक नहीं जल्दी बनता है पकने में इस तरह से हम अम इस तरह का स्पून बहुत हnant ا doda है और हम इसको टैप कर लेंगे कितनी भी हवा बहार आ जाएगी अब इसको राइस कुछर में रखके केक बारा क्लिक करके ये खुदबखको टाइम इसमें सेट हो जाएगा 25 मिर्ट का टाइम है बढ़ ये 20 मिर्ट बनके तयार हो जाता है क्योंकि वो जब अरोमा घर में फैल ज करना है आप चाहे तो पानी भी यूज कर सकते हैं अब मैंने इसमें 50 ग्राम जैसा लिया है ये क्या कहता है विपिंग पाउडर और साथ मिल्क दिया है तेम में अब जाकर मैं इसको विप्ट कर लूँगी इसको मैंने नीचे रखके किया है विकाज ये प्लाक वाइंट ज करना रेडिमेट पाउडर है बस आप उसमें डूड डाले और विप करें अब मैं इसको फ्रीज में यूज करने से पहले रख दूंगी क्योंकि अभी हमारा निकला नहीं है और वह थंडा होने के बादे उसको डेकोर करेंगे और ये मैंने शुगर शीरब बना लिया है थो पर उनके पास और दूसरा कोई कलर नहीं था फिर घर में लास्ट जहन्नों के बद्दे का पॉपल कलर बचा हुआ था तो हमने वह यूज कर लिया और बच्चे जहां खुश वहां हम सब खुश तो ये मैं बलून फुलाते हुई मुझे बलून फुलाना बहुत अच्छा मैंने पास मिनिट में या चार मिनिट में बीस से बाइस बलून फुला लिये थे और मज़ा आता है मज़ा आता है बलून फुलाना मुझे तो अभी ये सारा बलून हम लोग फुला के इसको साइड में रख लेंगे बिकास उसके पापा अभी दुकान पे है अभी साम का तो हम लोग सारा बलून फुला के रूम में रख देंगे, उसके बाद मेरे पास घ्लीटर नहीं था, तो मैंने क्या क्या मेरे पास एक गिफ्ट रैपर था, तो उसको मैंने एकदम चुटी-चुटी टुकुरो में काट लिया है, जिसको की हम बलून में भरेंगे, आप ऐसा क कर सकते हो, वो क्लीटर वगरा से अच्छा है, यह अराम से बन जाता है घर पे, और यह मैंने सारा बलून में डाल लिया, आप में इसको फुला के बीज में रखूंगी, आप लोग लाइव वीडियो में देखना है, हमने इसको फोडा भी है, अब यह हमारा केक बहुत ही आप देख सकते हैं, इतना प्यारा केक बन गे निकला है, तो आप लोग भी इस तरह से बना सकते हैं, बहुत ही आसान है केक बनाना, और यह पर नहीं है, अब हम इसको फ्रीज में रखा था, मैंने अब इसको निकाल लिया, इसको में दो हिस्सों में काटूंगी, तो आप इस बहुत ही चाको से उपर नीचे हो सकता है साइज में तो अम लोग एक धागे से इसको कट करेंगे इसे क्या होता है एकड़ करता है केक बहुत इजी है आप इस तरह से केक के पीसे कर सकते हो तो ये कट गया हमारा केक आप लोग व्लोग को इंजुआई करें प्लीज व्लोग अगर आपको पसंद आ रहा हो तो अपना प्यार जुरूर बनाईएगा चानल पे नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन बटन को क्लिक करना मद भूलिएगा और रेसेपी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो हमें कमेंट करके ज़रूर सजिशन दीजिएगा अब ये रा केक क्रीम मुझे उतना चासे नहीं आता है डेकोरेशन करना मैंने बस एक बच्चों के खुसी के लिए बना लिया है और इसमें ग्रेसी भी मेरी मदद कर रही थी तो कभी-कभी ऐसा कुछ करना चाहिए बाजार का तो हम लोग रोजी बना के खाते हैं मंगा के तो कभी-कभी खुछ से ट्राइ करें तो ये जैसा भी हुआ डेकोरेशन मैंने कर लिया विप्ट क्रिम को मैंने कुछ और करना चाहरा था पर वो हुआ नहीं और ये रहा मेरा ग्लिटर वाला बल्लून तो ये मैं सच में गाईस ब्लकुल ठक गई थी और अभी रात के साथ साड़े 11 बच चुके हैं गोमजी रूम में मुबाइल देख रहे हैं तो बस मैंने इतना ही डेकोरेशन किया है और मैं अब जाने उतियार होने मैंने ये वाला ड्रेस नहीं पैरा था क्योंकि ये मुझे लूज होने लग गया था और ये रहा सिंपल सा डेकोरेशन और हनलू भी रेडी हो रहा है बहुत जाद एकसाइटेट है अब हम जाएंगे उसके पापको बुलाने और आप प्लीज लाइफ वीडियो जुरूर देखेगा मैं यहाँ पे लाइकन बटन में सॉरी मैं यहाँ पे टाच कर दूँगी आई बटन में आप लोग देख लेरा बहुत मज़े से नजॉय किया था हमारा पिक्चर्स तो आप लोग अपना प्यार बनाईए मैं बार बार आपसे कहती हूँ कि प्लीज प्लीज गाईज अगर नहीं चैनल को सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करिए मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा और आप लोग का प्यार सपोर्ट का मुझे बहुत ज़रुरत है और रहा गीववे वाला अनॉंसमेंट वो मैं जल्दी ही करूँगी आप लोग प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और हमारे फैमिली को बड़ा करिये और आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस लेते आऊंगी तो आज के लिए इतना ही अभी मेरे एक माशी सुभा का भी वीडियो में अटाच कर देना दिया आप देख ले ना सुभा माशी आया थी जो कि आज बढ़े आज आज बढ़े आज़ा आज़ा नहीं तोड़ो सारा बलून फोल्ड है दोनों मिलके मेरा हाल देखी सकते आज बहुत लेट हुटा किरगे राथ को लेटने पार्टी कहने के चक्कर में और थाइंक्यो आप लोग का विस्स बहुत अचा लगा बहुत नसारा विस्किया आज़ा आज़ा